नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters. Results की शुरुआत हो चुकी है, सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट आने शुरू हो चुके हैं और यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि अच्छे स्टॉक को कैसे पिक किया जाए, तो उसको लेकर आज का ये वीडियो रहेगा कि जो अच्छे stocks हैं उनको कैसे निकाला जाए और उनके फंडामेंटल्स को समझने के साथ साथ उनके टेक्निकल पे क्या आप देख सकते हैं, क्या आप सीख सकते हैं, वो आपको एनालाइज करना हम इस वीडियो में थोड़ा बहुत सिखाएंगे। और ध्यान रखिएगा, जो भी बात हो रही है वो एक एजुकेशनल कंटेंट है। आपके पास एडवाइजर है तो उससे बात करिए, एडवाइजर नहीं है तो अपना दिमाग लगा के ही काम करें। बाय सेल की रिकमेंडेशन ना माने, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन लर्निंग के लिए इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। फिलहाल बात करते हैं हम यहां पर कि कौन सी ऐसी कंपनीज है जो कि अच्छे रिजल्ट दे रही है और उन पर हम क्या काम कर सकते हैं, और साथ में आपको अगला वीडियो कौन सी कंपनीज पे चाहिए उसका नाम कम, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। देखिए, हम स्क्रीनर की वेबसाइट पे आ जाते हैं। यहाँ पे यहाँ पे एक ऑप्शन आता है क्वार्टर रिजल्ट, 173 अभी तक क्वार्टर रिजल्ट इन कंपनीज के आ चुके हैं, तो इन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के साथ ही हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, हम यहाँ से फिल्टर भी कर सकते हैं कौन से मार्केट कैप वाली कंपनीज के आपको रिजल्ट देखने हैं, कौन किस टाइप से देखने हैं, सेल्स ग्रोथ के टाइप से देखने हैं या कैसे देखने हैं, तो वो आप सारे देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको उन कंपनीज को देखना है जिनकी year on year growth sales की अच्छी है, प्रॉफिट की अच्छी है। जैसे ये कंपनी है ट्राइडेंट लाइफ, तो इसका चार्ट आप चेक करिए, इसके फंडामेंटल को स्टडी करिए, इसकी मार्केट कैप वगैरह को समझिए, इसका पी रेशियो देखिए यहाँ पे कितना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि पहले से सब कुछ डिस्काउंट प्राइस हो गया है मार्केट में कि भाई पहले ही तेजी बन गई, रिजल्ट से पहले तो काम हो गया। तो ऐसे स्टॉक आपको नहीं लेने, अच्छे stocks आपको लेने हैं जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। मेरे रडार पे जो stocks है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन यहां पे आपको लिस्ट मिल जाएगी उन कंपनीज की जो कि अच्छे रिजल्ट दे रही है, और जो बुरे रिजल्ट दे रही है उनकी लिस्ट भी आपको मिलेगी, आपको पता रहेगा। तो यहां से आप एनालिसिस कर सकते हैं। लाइक मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज है, एमसीएक्स का है। अब एमसीएक्स पे ऐसा है ना कि उसने ऑलरेडी रैली कर दी है, अब उसके प्रॉफिट भी बढ़ के आ रहे हैं, ठीक है, सेल्स, इबिटा, नेट प्रॉफिट, ये सब कुछ बढ़ा है, बढ़िया बात है, लेकिन ऑलरेडी इसने रैली कर दी है तो यहां पे उतना कॉन्फिडेंस नहीं आता। हमें अच्छे चार्ट कौन से देखने हैं या अच्छी कंपनीज कौन से देखनी है वो समझिए, मैं थोड़ा सा समझाता हूं जिसको समझिए। यहां पर देखिए उसके रिजल्ट्स में, यहां पर मैं लिखता हूं रिजल्ट्स में क्या हो, ग्रोथ हो बढ़िया वाली, ओके, इनके ऊपर हम बात करने वाले हैं। रिजल्ट्स में ग्रोथ हो, वाई ऑन वाई मिल जाए तो क्या कहना, प्लस क्यू ऑन क्यू मिल जाए, क्यू ओ क्यू भी मिल जाए तो सोने पे सुहागा। लेकिन अगर ये नहीं मिलता तो वन कॉम्बिनेशन हो सकता है वाई ऑन वाई। अगर ये भी मिलता है तो इसको भी एक बार देखिए। साथ में कौन सी कंपनी होनी चाहिए, वो वो ऐसी कंपनी हो जिसने जो अपने ऑल टाइम हाई से नीचे ट्रेड कर रही हो, नीचे के वैल्यूएशन पे मिल रही हो, या फिर कोई उस वैल्यूएशन के आसपास के डाटा पे मिल रही हो और उसके प्रॉफिट्स पहले से अच्छे आ रहे हो। ऐसी कंपनीज को फोकस में लीजिए। चार्ट पे जहां पे कुछ नजर आता हो, कोई सेटअप दिखता हो। अब सेटअप आपको सीखना पड़ेगा Wave Analysis में आके, वरना कोई दूसरा नहीं सिखा सकता। आपको खुद ही सीखना पड़ेगा सेटअप क्या होता है, वरना सीखने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो ऐसे कुछ दिख रहा है तो उनको एनालाइज करिए। अब एग्जाम्पल के लिए उसमें मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहां देखिए हम एक कंपनी का यहां पे चार्ट ओपन करते हैं। चलिए इस पे ये कंपनी का चार्ट हमने ओपन किया। Look at this, this is India Mart Intermesh. कुछ दिनों पहले हमने बात भी करी थी कि मैं इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं।
इस कंपनी को जरा एक बार ध्यान से देखिए, इसके रिजल्ट्स आए उसकी बात करेंगे। ये देखिए अभी तक इस बॉक्स में है, तो यानी कि स्विंग वाले या फिर नई तेजी वाले बुल्स जो होते हैं वो कब आते हैं? वो तब आते हैं स्टॉक में रफ्तार पकड़वाते हैं जब इसके ऊपर यहां पे ब्रेकआउट आ जाते हैं। लेकिन हमें एक चीज तो पता चल गई कि ये स्टॉक इस कंसोलिडेशन में और पिछले काफी समय से कंसोलिडेट ही करे जा रहा है, यानी इनके ऊपर निकलना इसके लिए एक बुलिश साइन है। तो क्या इसके प्रॉफिट, इंडिया मार्ट के प्रॉफिट आज की डेट में अच्छे हैं क्या? ये देखो, इस तरीके से आप पता करोगे कि इन कंपनीज में आगे ग्रोथ है कि नहीं है। समझ आया? अब आइए इसके प्रॉफिट्स देखते हैं कैसे है कैसे नहीं। तो मैंने यहाँ पे स्क्रीनर का डाटा खोला है, यहां मैं आपके सामने टाइप कर रहा हूं इंडिया मार्ट इंटरमैश। ये मैंने आपके सामने टाइप किया, लुक एट दिस, ये इंडिया मार्ट इंटरमैश स्टॉक का पी कितना है 42 का, आरओसी आरओई गजब के हैं, खराब आप नहीं कह सकते, सब कुछ बढ़िया है। मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता हूं, यहां पर आइए, इसको समझिए आप, ये इंडिया मार्ट का डाटा। अब इसको समझ, एक मिनट रुकिए, हाँ यहां पर चलिए, इसको समझने की कोशिश करिए। This is the quarter result. ये देखिए कि इसकी सेल ग्रोथ कैसी है भाई, ये तो बढ़िया ही है, तो हाईएस्ट एवर सेल्स करी है क्या? करी है, बढ़िया माना जाएगा। यहां पे देखिए मार्जिन्स कैसे हैं, ये तो मार्जिन्स भी हाईएस्ट एवर मेंटेन कर रहा है, तो शेयर नीचे कैसे? यही तो आपको देखना है कि ऐसे ही अंडर वैल्यूएशन के stocks आपको निकाल के लाने हैं। तो ये आप देख रहे हो कि अभी पिछले कई क्वार्टर में सबसे अच्छा मार्जिन इसने मेंटेन किया है, बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट्स के ऊपर आइए, क्या प्रॉफिट कैसे है? 135 करोड़ का प्रॉफिट, क्या पीछे आया था क्या? यहां तक इतने क्वार्टर में तो बिल्कुल नहीं आया। So this is like posting highest ever profit. आया समझ में ये सितंबर का। अब ईयर ऑन ईयर इसकी ग्रोथ देखो, देखो ईयर ऑन ईयर सेल बढ़ी, ईयर ऑन ईयर ओपीएम बढ़ा, ईयर ऑन ईयर, अब क्या बोलूं मैं, समझ में आया। ऐसी कंपनीज के देखो, इन कंपनीज को उठाओ, इन कंपनीज के चार्ट को देखना है। फॉर एग्जांपल अगर हम वापस चलें यहां से इंडिया मार्ट के डाटा के ऊपर ही, so look at this, this is the India Mart chart, monthly convert करते हैं। ध्यान से देखिए ये इतने समय से क्या कर रहा है, अगर आप इसको समझना चाहें तो लगभग 2022 के स्टार्टिंग में, ये शायद दिसंबर या जनवरी का होगा, हाँ जनवरी 2022 का डाटा है। यहाँ पे देखिए ये जनवरी 2022 में इन प्राइजेस के आसपास था, ओके। उसके बाद में इसने क्या किया, करेक्शन करने के बाद ये साइडवेज ही खड़ा है और ये महीने में तो इतनी रेंज बना ही चुका, तो इनके ऊपर आना बुलिश है। तो हमें क्या पता चला, इंडिया मार्ट पे हमें इमीडिएट रिजल्ट के एक्शन को नहीं देखना, हमें प्राइस एक्शन को देखना है कि प्राइस एक्शन इसके ऊपर बुलिश हो जाएगा, so we need to keep an eye on that. अब मुझे तो देखो इस कंपनी पे भरोसा है तो मैं इसमें स्विंग नहीं कर रहा, मैं इन्वेस्टमेंट करके बैठा हूं, तो मुझे इन्वेस्टमेंट करके बैठने में बड़ा कंफर्टेबल है, नीचे आता तो मैं ले सकता हूं। लेकिन कई लोग जो स्विंग करते हैं ना, बात करते हैं कि सर कौन से stocks निकाले स्विंग के लिए, तो ऐसे निकलेंगे। यहां से आप उनको सर्च करो, उनके रिजल्ट्स अच्छे हैं और थोड़ा बहुत ब्रेकआउट आते हैं ना, उनको पुश मिलेगा, नीचे से एक ऐसे रैली बन जाती है, थोड़ा बहुत ब्रेकआउट चाहिए, टेक्निकल सेटअप चाहिए, वो काम कर लेंगे। अब जिसको कुछ भी नहीं आता, मानो एकदम टेक्निकल में बेचारा नया है, तो थोड़ी उसको समस्या हो सकती है, सीखना पड़ेगा भैया, ऐसे कुछ नहीं होने वाला। लेकिन हाँ, प्रैक्टिस करते रहिए, चार्ट्स को देखते रहिए, आपको आइडिया लग जाएगा। अब ऐसे एक दूसरी कंपनी में आपको दिखाना चाहता हूं, यहां पर हम बात करते हैं। चलिए मैं यहां पे इस कंपनी का मैंने डाटा लिखा, L and T finance limited. L and T finance को जरा आप ध्यान से देखिए, this is the फंडामेंटल डाटा पी 16 का है, आर ओ सी आर ओ ई जो है वो पी को जस्टिफाई तो नहीं करते, थोड़ा बहुत एक्सपेंसिव लग सकता है। वैसे पी उतना एक्सपेंसिव नहीं लगता, लेकिन आके आप देखेंगे अगर ध्यान से यहाँ पर इस कंपनी में अभी हो क्या रहा है। पहले तो ये समझिए कि इस कंपनी का डाटा कैसे चल रहा है। यहाँ पर आइए, अब इसको देखिए, यहाँ पे क्वार्टर रिजल्ट, ये समझिए क्या इस कंपनी की ग्रोथ है सेल्स के ऊपर? बिल्कुल है, यानी रेवेन्यू आ रही है अच्छी, बिल्कुल आ रही है। 4000 करोड़ की रेवेन्यू दी है यार, और पिछले क्वार्टर में, सॉरी पिछले यहाँ पे क्या बोलते हैं, लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में कितनी थी? 3200 करोड़ की थी। प्रॉफिट कितने थे? पाँच सौ चौरानवे करोड़ के थे, 594 करोड़। अभी कितने हो गए? 697 करोड़। और ये तो पिछले कई क्वार्टर में भी हाईएस्ट एवर है। तो company posting highest ever profits, समझ आया? Company posting highest ever profit, highest ever sales, year on year growth है। बोलो समझ आया कि नहीं आया? आया होगा। देखो सिखाने वाला वीडियो है तो इसको कम लोग देखते हैं, यही अभी मैं कह दूं कि देखो 5 स्टॉक बहुत भागेंगे तो हाँ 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 पूछो मत, बहुत लोग देखेंगे उसको, लेकिन लर्निंग को समझो। यहाँ पे साथ में देखिए कंपनी के ओपीएम कितने होते हैं, लगभग 60% के आसपास के एवरेज ओपीएम इसके रहते हैं। तो एल एन टी फाइनेंस का डाटा है, समझ आ रहा होगा किस तरीके से कंपनी वर्क कर रही है, क्लियर हुआ। अब इसके ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट देखिए एक बार, यहाँ पर ईयरली पी एंड एल को देखिए ध्यान से जरा, यहाँ पे क्या हो रखा है इसको समझिए। यहाँ पे पिछले 3-4 साल का डाटा देखिए कैसा रहा है, तो कंपनी देखिए हमें साफ साफ नजर आ रहा है कि सबसे बढ़िया अपनी सेल कर रही है, रेवेन्यू जनरेट कर रही है। अगर प्रॉफिट्स के टर्म्स में देखा जाए तो देखो एक प्रॉफिट ऐसे जो थे वो 2019 में कंपनी लाई थी जब मार्जिन काफी अच्छे मेंटेन किए थे, 2200 करोड़ रुपए से ऊपर के। तो 2200 करोड़ का प्रॉफिट अगर आपने 5 साल पहले दिया तो आज की डेट में 2500 करोड़ आएगा, तो वैल्यूएशन सेम ही है, क्योंकि इन्फ्लेशन भी तो है ना, समझे कि नहीं समझे। और 2500 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट, सेल अच्छी हो रही है, तो यहां से अगर आपकी ग्रोथ बनती है तो बहुत अच्छा होगा। कैसे समझो, 9 रुपए का ईपीएस आपका आज से 5 साल पहले था, आज अगर आपका 10 का ईपीएस हो रहा है तो कोई बहुत बड़ी ग्रोथ नहीं है। लेकिन आप इसको ब्रेक करने आ रहे हो ना, यानी यहां से नई टेरिटरी में जाना चाहते हो तो मार्केट वैल्यूएशन देगा। अब वो कैसे देगा उसके लिए हम चार्ट पे चलते हैं। आइए जरा इसको समझिए। देखो लर्निंग का वीडियो है, देखोगे समझोगे सीखोगे तो बढ़िया है, वरना दिक्कत ही है। ये हमारे सामने हिंदुस्तान जिंक खुला हुआ है, चलिए यहाँ पे एलटीएफ कर देते हैं। ये L T F, L N T finance का डाटा, ध्यान से जरा इस चार्ट को देखिए। ये एल एन टी फाइनेंस का डाटा रहा। ये कौन सी वैल्यूएशन पे है भाई? उस वैल्यूएशन पे है जिस वैल्यूएशन पे 2017 में आया था और अक्टूबर में, यानी कि जब मार्केट को वहां से एक करेक्शन करना शुरू हुआ तो ये वापस उस वैल्यूएशन पे आया ही नहीं। अब वापस जाकर इस बड़े ब्रेकआउट पॉइंट के पास आके स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है पिछले 10 से 12 महीने में। और स्टॉक के प्रॉफिट्स कैसे आ रहे हैं? बढ़िया आ रहे हैं। रिजल्ट कैसे हैं? अगर सेल के टर्म में देखा जाए, मार्जिन के टर्म्स में देखा जाए, प्रॉफिट के टर्म्स में देखा जाए तो बढ़िया है कि नहीं है? बोलो है, है कि नहीं? तो हमें क्या चाहिए? हमें इतना पता चल गया कंपनी अच्छी कर रही है, कंपनी बढ़िया कर रही है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि हम किसी भी प्राइस पे जंप करें, क्योंकि अच्छी तो वो 12 महीने से भी कर रही है। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए अगर हम स्विंग प्लेयर हैं या हम ट्रेंड को राइड करना चाहते हैं तो जैसे ही कोई बड़े ब्रेकआउट हमें चार्ट पे दिखते हैं तो हम उसके हिसाब से ट्रेंड को राइड करते हैं अपना डिफाइंड स्टॉप लॉस लगाकर। आया समझ में? और लॉन्ग टर्म भी करना होता है तो फिर हमारे पास ऑप्शन होता है एक्यूमुलेशन का। फिर 10-12 महीने तो अच्छा है, नहीं चले तो एक्यूमुलेशन हो जाता है। तो हमें डिसीजन लेना होता है कौन सी तरफ का। लेकिन no doubt company is doing well, Waiting for the breakout. Breakout के बाद नए सेटअप्स होंगे, तब तक कुछ नहीं है। हो सकता है स्टॉक यहां से डेढ़ सौ आ जाए, एक सौ चालीस आ जाए, कितना भी आ जाए और छह बारह महीने लगा के फिर ऊपर जाए और इसको वैल्यूएशन मिलनी हो एक साल बाद मिले। तो ट्रेंड वाले या स्विंग वाले कब आएंगे? वो आएंगे ब्रेकआउट के बाद, और जो एक्यूमुलेशन वाले वो अपने हिसाब से इसको देख ही रहे होंगे। तो आया आपको समझ में कि कैसे निकालना है companies. I am not telling कि इन्हीं कंपनीज को आप देखो यार, आप किसी को भी देखो, लेकिन आपके समझ में तो आना चाहिए कि वर्क कैसे करेगा, कंपनीज निकाल के कैसे लानी है। मेरा उद्देश्य है ये आपको समझाना। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। आइए आगे बात करते हैं। अब ऐसे ही कुछ और भी कंपनीज है जो कि ऐसा करती हुई नजर आ सकती है, जिसमें अनदर नेम था हमारे पास अभी हिंदुस्तान जिंक, जो मैंने इसका अभी चार्ट आपके सामने लगा रखा था। ध्यान से देखिए, आइए इसके फंडामेंटल्स को चेक करते हैं। Have a look, this is Hindustan Zinc. Data को समझिए, आरओसी और आरओई को देख के तो आप क्लियर बोल सकते हो अंडर वैल्यूड स्टॉक है, और नो डाउट अंडर वैल्यूड है। यहाँ पे देखिए छह परसेंट का क्या है, डिविडेंड यील्ड है, तो आपकी एफडी जितना आपको देगी उतना तो हिंदुस्तान जिंक इस भाव पे दे रहा है। आया समझ में? ऊपर से शेयर बढ़ा वो अलग है, क्लियर। तो ये छह परसेंट का तो आपको लगभग का आप कह सकते हो डिविडेंड यहाँ पे मिल ही जाता है। अगर यहाँ पे बात करें, इसको देखिए एक बार जरा, यहाँ से थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। यस, ध्यान से देखिए इसको, ये रहा क्वार्टर रिजल्ट। तो क्वार्टर रिजल्ट पे देखिए हुआ क्या है, पिछले कई क्वार्टर से क्या हो रहा है, ये देखिए यहां पर किस टाइप से कंपनी ने जो अपनी पोस्ट करी है वो सेल करी है eighty two hundred, eighty two hundred crore की। ओके, क्या ऐसी सेल पहले आई है? बिल्कुल आई है। कब आई थी? देखो नाइन्टी थ्री हंड्रेड करोड़ की जून दो हज़ार बाईस में आई थी। ओके, उस टाइम प्रॉफिट कितने थे? थ्री थाउजेंड करोड़ से ऊपर के प्रॉफिट थे, और उन प्रॉफिट्स में से डिविडेंड भी गया। तो अब कंपनी वापस इतने टाइम बाद क्या इन्हीं सेल के लिए जाने की तैयारी कर रही है? भाई हो सकता है कर रही हो। आप इसको समझ के देखिए, एटी टू हंड्रेड करोड़ की कंपनी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर रही है, लेकिन this is not the all time high, क्योंकि वो पहले हो चुका है। ऐसे एक सौ देखो प्रॉफिट आ चुके हैं पहले, आया समझ में, लेकिन ये भी रिकवरी कर रही है अपने प्रॉफिट्स की। अगर ईयर ऑन ईयर देखा जाए तो ये प्रॉफिट काफी अच्छे माने जाएंगे। ओके, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आप कह सकते हो कि ठीक ही है, अच्छा ग्रो कर रही है, यानी ये पटरी पे आने वाला सिनेरियो क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है फंडामेंटल्स के बेसिस पे, लेकिन टेक्निकल देखना भी जरूरी है। अब एक बार इसका ईयरली पी एंड एल देखिए, हमें ये तो आइडिया लग गया ना बिजनेस बढ़िया है यार कंपनी, मैं आपको बोलूं कि आठ हज़ार करोड़ का आप काम कर रहे हो, उसमें से ढाई हज़ार करोड़ आपके घर लेके जा रहे हो, तो मतलब आपका मार्जिन देखो कितना जबरदस्त हुआ है। आगे चलिए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप मार्जिन देखेंगे, ओपीएम देखेंगे तो लगभग पचास परसेंट का ओपीएम है, जो पिछले कई क्वार्टर से हाईएस्ट है। और इससे पहले देखिए यहाँ पे पचपन परसेंट का ओपीएम था। That's why company make this type of profits. Clear हुआ? आगे चलिए, यहाँ पे पी एंड एल को देखिए, ईयरली पी एंड एल, तो दो हज़ार इक्कीस का पी एंड एल, बाईस का, तेईस का, अब चौबीस में देखिए एक डाउन साइड मिली हमें यहाँ पे ये पी एंड एल में, और अब पच्चीस में यानी कि पिछला ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में क्या चल रहा है वो आपको नजर आ रहा होगा। अब इसके चार्ट को एक बार कंफर्म किया जाए कि वहां पे क्या हो रहा है, तो हमें और बेटर आइडिया मिलेगा। चलिए इसके चार्ट को देखते हैं यहां पर। अब इतना भी हमें पता चल गया कंपनी डिविडेंड भी देती है बढ़िया, तो डिविडेंड प्लेयर्स के लिए अपॉर्चुनिटी होती है इन टाइप की कंपनीज में कोई भी फॉल होना। तो ये हमें ध्यान, ध्यान में चल गया कि दो हज़ार चौबीस में और कुछ हुआ ना हो, प्रॉफिट गिरे, सेल भी गिरी, कम हुई 2023 से, लेकिन फिर भी देखो मतलब वैल्यूएशन ऐसे मिलते हैं, मार्केट जब देना चाहता है तो ऐसे देता है, और इतने साल नहीं दी तो नहीं दी। तो ये कंपनीज ट्रेडिंग के लिए नहीं होती है। डिस्क्लोजर बता देता हूं आपको, ट्रेडिंग इन कंपनीज में नहीं करी जाती। क्यों ना? इनमें क्या होता है, इनमें डिविडेंड इनकम का इन्वेस्टमेंट होता है। तो ऐसा नहीं कि कोई भी कंपनी मिली और मैं उसमें कोई भी ऐसे सेटअप नजर आए तो उसमें काम कर लूंगा। उसका डाटा तो समझो कि ये कंपनी ट्रेडिंग के लिए है ही नहीं, ये डिविडेंड और इन्वेस्टमेंट के लिए हो सकती है। इनमें आप long term investment plus dividend करना चाहें, डिविडेंड इनकम करना चाहें तो इनको ध्यान में रखा जा सकता है। तो उसके लिए बेस्ट समय कौन सा होता है भाई? वही है जब ये अपने हाई से डाउन मिल रहा हो तभी बेस्ट समय है, बट नॉट लाइक कि मैं एक बार में पूरा उठाऊं उसमें, ये भी मुझे ध्यान रखना होगा। तो ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें मुझे स्विंग मिलेगा तो भी शायद मैं ना करूं। क्यों? क्योंकि स्विंग में कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा। डिविडेंड आ जाएगा तो वो डिविडेंड क्रेडिट होगा, उसके बाद वो प्राइस एडजस्ट होगा, सब कुछ होने वाला है। लेकिन हाँ, अल्टीमेटली ये कंपनीज आपको पैसे कमा के देगी, चाहे डिविडेंड के फॉर्म पे दे चाहे इन्वेस्टमेंट के फॉर्म पे। ये आपका लॉन्ग टर्म पेशेंस चेक करती है। तो एक आपको ये मिला। अब ऐसे ही ये तीन तो स्टॉक मैंने आपको दिखाए। अब ऐसे ही एक कंपनी आपको और दिखाता हूं, इसको आप अपने एंड पे स्टडी करिएगा। That is Rallis India limited, Tata group की कंपनी है। मैं दो स्टॉक आपको और दिखा रहा हूं। पहला तो रैलिस इंडिया है, ध्यान से देखिए, टाटा ग्रुप की कंपनी, ये हाई लगते हैं 2015 में, ओके, और उसके बाद से रिटर्न क्या है आज तक के? जीरो। क्या है रिटर्न? जीरो रिटर्न्स है 2015 से अभी तक। कितने साल हो गए भैया? 9 साल में कोई रिटर्न नहीं है। समझ आए? परफॉर्मेंस नहीं है, ये साइडवेज होना कोई रिटर्न नहीं होता, परफॉर्मेंस मिसिंग है। अब ये कंपनी क्या कर रही है, यहां पे अभी इसके रिजल्ट आए हैं। रिजल्ट कैसे आए हैं? रिजल्ट आए हैं यहां पे वाई ऑन वाई तो ग्रोथ अच्छी है, वाई ओ वाई ग्रोथ अच्छी है, बढ़िया है, अच्छे रिजल्ट इसने डाले हैं, बट दैट डजेंट मीन कि कोई भी तरीके से हम उसमें डायरेक्ट जंप करें। वेट करना है, उन रिजल्ट की स्टडी करिए अगर आप स्टडी करना जानते हैं। चार्ट पे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अभी ये थोड़ा साइडवेज है, ब्रेकआउट करके निकलता है तो कुछ देखा जा सकता है। एक रेंज बनी हुई है तीन सौ बासठ तीन सौ रुपए के आसपास, तो 360 के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली वहां पे कुछ हो सकता है, कुछ प्लान किया जा सकता है अगर वहां पे सेटअप बन रहे हैं और प्रॉपर ब्रेकआउट आता है तो। रैलिस इंडिया भी आप अपने रडार पे रखिए। साथ में अगर हम यहां पे चले, ऐसे ही एक कंपनी और है, the name is five Paisa limited. इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिए। इस कंपनी ने भी अपनी परफॉर्मेंस पिछले ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो इंप्रूव करी है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे उतनी अच्छी नहीं है। ये रिजल्ट मैंने मैंने भी वही देखे हैं जहां मैंने आपको दिखाए, तो आप भी देख सकते हैं। अब अगर इसको आप ध्यान से देखें डेली चार्ट पे, और इन सब चीज़ों को हाइड करता हूं, जस्ट लुक एट दिस, ये डेली चार्ट हमारे सामने हो क्या रहा है, रिजल्ट आ चुके हैं कंपनी के, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अब देखिए ये इस जोन में बेचारा कैद हुआ बैठा हुआ है, ठीक है। ये कितना है, लगभग 605 रुपए के नीचे। तो जैसे ही 605 के ऊपर, अभी इसने रिजल्ट अच्छे दिए हैं, अब ये अच्छे तो मैं कह रहा हूं, हो सकता है मार्केट को पसंद ना आए, तो मार्केट को पसंद नहीं आएगा तो ब्रेकआउट नहीं होगा। बोलो समझ आया? आया।
और अगर मार्केट को पसंद आया रिजल्ट तो फिर स्विंग वाले भी आएंगे यहाँ पे और लंबा इसको खींचेंगे। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इस टाइप से आप उन stocks को निकालिए जो कि ईयर ऑन ईयर अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, प्लस अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी दे रहे हैं दोनों तो सोने पे सुहागा, लेकिन ईयर ऑन ईयर भी मिल रहा है तो उनके चार्ट्स भी आप देख सकते हैं, नेक्स्ट स्विंग्स के मौके आपको वहां मिल सकते हैं। तो इसको एनालाइज करिए, अपनी तरफ से देखिए। आई होप आपको समझ आया है। छोटे टाइम में मैंने कोशिश करी है कि आपको काफी चीजें बता पाऊं। फाइव पैसा, अब ये भी सोचिए आप कि ये क्या ये ब्रोकिंग इंडस्ट्री का शेयर अब चल, चल सकता है कि नहीं चल सकता है, बाकी shares चल रहे कि नहीं चल रहे। मार्केट ये भी देखेगा कि तुम्हारी ग्रोथ कितनी है बेटा, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम ग्रोथ कम कर रहे हो और बाकी इंडस्ट्री के ज्यादा कर रहे हैं, तब तो कुटाई होगी। तो हमेशा कभी भी स्विंग के लिए हमेशा ब्रेकआउट की तरफ देखा जाए और ब्रेकआउट का वेट किया जाना चाहिए। आई होप आपको समझ आया है। दिस इज द डाटा जो भी मुझे चार पांच स्टॉक अच्छे लगे थे मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। उम्मीद होगी आपको अच्छा लगा है। लाइक करिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर ये एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ आप वन टू वन सीख सकते हैं। उसके लिए आपको Wave Analysis में आना होगा। Wave Analysis एक पर्सनल ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां पे आप वन टू वन मेरे साथ सीखेंगे। एक समय में एक इंसान मेरे साथ सीखता है। तो अगर आप जुड़ना चाहें तो इस नंबर पर संपर्क करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ध्यान रखिए इसका कॉस्ट रहता है forty four thousand because it is one to one training program. तो अगर आप जुड़ना चाहें, आपके बजट में है, डेफिनेटली कॉल करिए या व्हाट्सअप करिए। आपके बजट में नहीं है कोई बात नहीं, इसी चैनल से लर्निंग लीजिए, अर्निंग करिए, एक दिन आपके बजट में आए तब आप मुझसे सीख सकते हैं। और चैनल के Join Button पर क्लिक करके भी हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, तो Join Button पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।